ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मकर राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 नवंबर से 27 नवंबर याने कि इन 7 दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल्क के बारे में इनके चीजों से आपको साफधन रहना होगा शाती साथ गिरहनक शत्रों के इसाब से इन 7 दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वेपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पपून और संपून जानकर इस वीडियो में आपको देने वाले हैं जा दोस्तो आज की इस वीडियो में आपकी 21 नुमबर से 27 नुमबर यानि कि इन 7 दिनों के संपून और शटीक रासी फल्क के बारे में बताने वाले हैं वीडियो आप सभी लोगों के लिए महत पपुन हैं अन्त तक इसे वीडियो को आप तूरा देखें दोस्तों वीडियो का के शुरू करें सबसे पहला है अपसर रिक्वेस्ट करते हैं इसे वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट स्बोक्स में जै भोलेनात अवश्य लिख पक्ष पहले से अधिक शक्षम और मजबूत इस्तिती में रहेगा कुछ समय से चल रही चिंताओं से अब आपको राहत मिलेगी परिवार के लोगों की हर छोटी मोटी जरूरते कूरी करने में आपको आनंद आएगा अचानक ही किसी पुराने मित्र या परिचित से मुलकात खुसी आपको प्रदान करेगी दोस्तो साति सात यह समय भग्य उन्नती के सुब अफशर बन रहे हैं जो काम पिछले काफी समय से रुका हुआ या फिर अटका हुआ था उसके अब पूरा होने का समय आ गया है कुछ विरोधी हावी होंगे परंतु आपका आहित नहीं कर पाएंगे दोस्तो यह समय विध्यार्तियों की पृत्तियोगी परिक्षाओं का परिणाम उनके पक्ष में आएगा आवश्चकता है तो सिर्फ पहले से जादा मेहनत करने की किसी रिष्तेदार या मित्र द्वारा मिल सकती है जो आपके लिए लाबदायक साबित होगी दोस्तो साथ साथ यह समय बच्चों की पढ़ाई में करियर से सम्मंदित समस्याओं का समाधान मिलने से सुकून और राहत मिलेगी बड़े बुजर्गों के आशिरवाद वे किरपा से घर में खुस नुमा वाता वरन रहेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय पाने के लिए भी तरत्न सील रहेंगे दोस्तो साथ साथ पिछले काफी समय से जो काम आपके रुके हुए या फिर अटके हुए थे वे अब आपके अल्प प्रियास से ही पूरे होने की संभवना हैं किसी रिष्टिदार से अचार सुनने को आपको मिल सकता है भाईयों से बटवारे संबंदित विवाद का निप्टारा आपसे सहमती वे किसी की माद्यमता से आसानी से हल हो जाएगा राजनितिक तता महत्पपूर्ण लोगों से लाबदायक आपके संपर्क बनेंगे आप अपनी बुद्धिमता वे होस्यारी से अधिकतर काम निप्टाने में यह समय सक्षम रहेंगे दोस्तों साती साथ यह समय कुछ लोग आपकी आलोचनावे निंदा कर सकते हैं ऐसी नकारात्मक प्रवर्ति के लोगों से दूरी आपको बना कर रखने की आवश सकता है खर्चों की अधित्त रहेगी जिससे आपका बजट भी बिगड़ सकता है भायों के साथ संबंध मधूर बना कर रखने में आपका विशेश योगदान रहेगा दोस्तों यह समय आप अपने क्रोध वे आवेश को काबू में रखना आपके लिए आवश्क हैं कई बार जल्दबाजी वे अति उत्सा में बनाया हुआ खेली भी बिगड़ सकता है जिसकी वज़े से परिवारिक शुक्षांती भी प्रभावित हो सकती हैं संतान का जिद्दी वे अडियल रविया आपको चिंता में डाल सकता है दोस्तों साथ साथ यह समय आप अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखें क्योंकि रूप से बेवकूप भी बना सकता है व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग बन रहे हैं इसलिए अपने खर्चों पर आपको नियंतर रखने की आवशक्ता है भूमी वैवाहन संबंदी रण लेने से पहले आपको किसी की सला आवश से लेनी चाहिए यह आपके लिए अच्छा रहेगा साथ साथ दोस्तों यह समय विद्यार्तियों को अपनी पढ़ाई पर अधिक ध्यान देने की आवशक्ता है साथ ही फिजूल खर्चों में भी आप कटोती करें करोद वैं उत्तेजना पर आपको जरूर नियंतर रखने की आवशक्ता है अन्यता किस के साथ आपके संबंद भी खराब हो सकते हैं दोस्तों साथ साथ अपनी भावुकता और उदारता जैसी कमजोरी पर विजय प्राप्त करना आपके लिए अतियावशक है क्योंकि इसकी वज़े से कुछ लोग आपका फायदा भी उठा लेते हैं सोशल मीडिया और व्यर्थ के मित्रों से आप दूरी बना कर रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों साथ साथ बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक बातावरण सुखद रहेगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर के साथ कोई समझोता आप ना करें दोस्त कुछ समय परिवार के साथ बैठ कर समय व्यतित करना माहुल को बहुती शामान ने बना देगा दोस्तों साथ साथ पती पतनी के मध्धें यदि कोई विवाद चल रहा है तो उसका अब हल निकलेगा तथा घर का वातावरण खुसनुमा हो जाएगा प्रेम प्रसंग में बच्चे की किलकारी संबंदित सुब सूचना मिलने से परिवार में यह समय खुसनुमा वातावरण रहेगा और परिवार प्रसंग पूर रहेगा दोस्तों बात अगर आपके व्यवसाय और केरियर की करें तो यह समय व्यपार व्यकामकाज में कुछ थोस्वे महत्पपू पुन आप निर्ने लेंगे जो कि आपके लिए बहुत अधिक फायदेबंद सावित होंगे आर्थिक इस्तितियां पहले से अधिक मजबूत होंगी नौकरी में किसी प्रकार की गलती होने से अधिक कारियों के शमक्ष जबाब देही आपको करनी पड़ सकती है दोस्तों सा योजना का उन्हें परिक्षण आप जरूर करें नौकरी में हलकी फुलकी परिसानी आएंगी परन्तु आप अपनी बुद्धिमता वे विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सांति पूर्ण धंग से निकाल लेंगे सातिसात कार्य छित्र में विस्तार के लिए कुछ योजनाओं पर विचार होगा यह समय मार्केटिंग संबंदी कारों पर अधिक आपको ध्यान देने की आवशकता है किसी बड़े अधिकारी या राजने तिग से आपकी मुलाकात बहुत फायदेबंद साबित होगी नोकरी पेसा लोगों की दिन चरिया बहुत अधिक व्य से चल रही थी उसके क्रिया निवंत करने का समय आगया है सेल टेक्स जी अश्टी आदी से जुड़े काम आप जल्द ही पूरा कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा प्रैवेट नोकरी में लक्षे को प्राप्त करने का आपके ऊपर समय दबाब भी रहेगा दोस् सकता है और पैसे भी वस सकते हैं सरकारी नोकरी में किसी प्रकार की उल्जने उत्पन हो सकती है इसलिए व्यर्थ किसी के काम में हस्त छेप आप ना करें दोस्तों साथ साथ व्यपार में कोई भी नया निवेश करने से पहले उसकी अच्छी तरह से जांच परताल आप अव परंतु बॉस और वरिष्ट अधिकारियों का सयोग आपको तानाव मुक्त रखेगा दोस्तो नोकरी पेसा लोगों के लिए यह समय मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय शाररिक कमजोरी तथा हड़्डियों में दर्द जैसी सम रह सकती हैं वर्तमान माहौल से अपना आपको बचाव रखने की आवश्चकता है स्वास्थ आपका ठीक रहेगा परंतु खान पान तता दिन्चरिया को विवस्थित रखना आपके लिए अति आवश्चक है सातिसात वायू विकार वे पेट से संबंदित दिक्कतें रह सक जादा गरिष्ट और तेलिये भोजन खाने से आप परेज करें किसी भी प्रकार की बुरी आदत वे बुरी संगती से आप दूर रहें इसी वजह से आपका इम्यून सिस्टम भी कमजूर हो सकता है दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप नियम